नमस्कार, CITY POST LIVE में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्युष, आपके लिए लेकर आया हूं राजनीतिक हलचल। जी हां, राजनीतिक गलियारे में आज जो कुछ दिन भर हुआ उसके बारे में आपको बताएंगे। आज कोई खास नहीं हुआ, लेकिन बहुत कुछ खास भी हुआ। पटना में शांति रही, लेकिन दिल्ली में कुछ खास रहा। पटना से शुरू करते हैं, खबर की शुरुआत करते हैं। आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अचानक jdu के दफ्तर पहुंच गए। मुख्यमंत्री जब दफ्तर पहुंचे तो कार्यकर्ताओं का जोश देखने लायक था। नीतीश कुमार जिंदाबाद, नीतीश कुमार जिंदाबाद के खूब नारे लगे। नीतीश कुमार एक एक कार्यकर्ताओं से मिले और चुनाव पर चर्चा की, क्योंकि चुनाव के पहले पार्टी के दफ्तर में मुख्यमंत्री का पहुंच जाना और पार्टी के सैकड़ों हजारों कार्यकर्ताओं से वन टू वन बात करना बहुत मायने रखता है। दरअसल चुनावी माहौल है और ऐसे में नीतीश कुमार एड़ी चोटी का जोर लगाए हुए हैं एनडीए को जीत दिलाने के लिए। नीतीश कुमार आज पार्टी दफ्तर में पार्टी कार्यकर्ताओं नेताओं से तो मिले ही, साथ ही आज प्रशांत किशोर भी नीतीश कुमार और वशिष्ठ नारायण सिंह से मिले। प्रशांत किशोर की चर्चा इसलिए जरूरी है कि आप जानते हैं कि प्रशांत किशोर के एक बयान को लेकर jdu के कुछ नेताओं ने उनके खिलाफ मोर्चा खोल दिया था और उसके बाद वो, उनका कोई प्रतिक्रिया उनकी नहीं आई थी। लेकिन प्रशांत किशोर आज मुख्यमंत्री से भी मिले, वशिष्ठ नारायण सिंह से भी मिले और उन्होंने सब कुछ सामान्य बताया, क्योंकि सोशल मीडिया में खबरें चलने लगी कि प्रशांत किशोर का jdu से बाहर जाना तय है, उनको jdu निकाल देगी। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, खबर में नहीं थी, ये अफवाह थी। और आज बिल्कुल सौहार्दपूर्ण माहौल में नीतीश कुमार और वशिष्ठ नारायण सिंह से प्रशांत किशोर मिलते हुए दिखे। तो ये थी jdu के दफ्तर से खबर। और दूसरी बड़ी खबर यह है कि jitan ram manjhi ने उपेंद्र प्रसाद को पार्टी में ज्वाइन करा लिया है। ये उपेंद्र प्रसाद कोई और नहीं, jdu के एमएलसी हैं। jdu के एमएलसी ने आखिर क्यों छोड़ दिया नीतीश कुमार का साथ और क्यों चले गए मांझी के पास, ये सबसे बड़ा सवाल है। तो मैं आपको बता दूं कि उपेंद्र प्रसाद jitan ram manjhi के बेहद करीबी हैं, उनकी उनका चुनाव में मदद भी करते रहे हैं और jitan ram manjhi किसी का कर्जा तो रखते नहीं। उन्होंने उनको औरंगाबाद से लोकसभा उम्मीदवार बनाने का फैसला लिया है। सबसे बड़ी बात यह है कि अभी महागठबंधन में सीटों का बंटवारा हुआ नहीं है, हो गया है लेकिन औपचारिक ऐलान नहीं हुआ है, क्योंकि कांग्रेस को लेकर पेच फंसा हुआ है। आठ से ज़्यादा सीट देने को लालू यादव तैयार नहीं है, कांग्रेस ग्यारह सीटों पर अड़ी हुई है। तो अभी तक औपचारिक ऐलान नहीं हुआ है, हो सकता है कि कल हो जाए। लेकिन उसके पहले ही jitan ram manjhi ने तय कर दिया कि औरंगाबाद सीट उनकी होगी और उस सीट से उम्मीदवार होंगे उपेंद्र प्रसाद। ये बहुत ही मज़ेदार खबर है। आप तस्वीर में भी देख रहे हैं कि कैसे उपेंद्र प्रसाद ham पार्टी के दफ्तर में पहुंचे हुए हैं, पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं और काफ़ी खुश हैं क्योंकि उनको लोकसभा चुनाव लड़ने का मौका मिल रहा है।
और तीसरी खबर मैं दिल्ली से बता दूं कि दिल्ली में तेजस्वी यादव चार दिनों से हैं और उपेंद्र कुशवाहा भी वहां बुलाए गए थे। कांग्रेस के तमाम नेता वहां पर हैं। खबर थी कि राहुल गांधी के साथ उनकी मीटिंग होगी, लेकिन अभी तक मीटिंग नहीं हो पाई है। लेकिन सूत्रों के हवाले से पहली खबर आई कि ऑल इज वेल, सब कुछ ठीक ठाक है और कांग्रेस के साथ बातचीत सौहार्दपूर्ण माहौल में चल रही है। अहमद पटेल के साथ अच्छी बातचीत चल रही है और सब कुछ ठीक हो जाएगा, तय हो जाएगा। और बुधवार को दोपहर में सीटों के बंटवारे का औपचारिक ऐलान पटना में कर दिया जाएगा। लेकिन तेजस्वी यादव अभी तक पटना लौटे नहीं हैं। दिल्ली में उनकी राहुल गांधी से मुलाकात हुई या नहीं हुई, अभी तक ये खबर आई नहीं है। कांग्रेस मान गई या नहीं मान गई ये भी पता नहीं है, लेकिन खबर सूत्रों के हवाले से आ रही है कि आठ सीटों पर लालू यादव अड़े थे, नौ सीट देने को तैयार हो गए हैं किसी तरह से, और कांग्रेस ने शायद इसको स्वीकार कर लिया है, कांग्रेस मान गई है, ये खबर भी आ रही है। तो औपचारिक ऐलान जब होगा तभी कुछ कहा जा सकेगा, क्योंकि कांग्रेस को छोड़कर लालू यादव ने दूसरे घटक दलों के बीच सीटों का बंटवारा कर लिया है। वो खबर हम आपको पहले ही दे चुके हैं कि rlsp की जो मांग थी पाँच सीट की, उसे मिल गई है। ham पार्टी को तीन सीटें मिली हैं लोकसभा की और एक सीट मिली है विधानसभा की नवादा। और vip पार्टी की जो मांग थी तीन सीट की, वो भी मिल चुकी है। और सबसे बड़ी बात यह है कि vip पार्टी के सुप्रीमो हैं सन ऑफ मलाह, उनको वही सीटें मिली हैं जो चाहते थे। दरभंगा की सीट मिल गई है, मुजफ्फरपुर की सीट मिल गई है और कटिहार की सीट मिल गई है। इन तीनों सीटों पर कांग्रेस का दावा था। औरंगाबाद की सीट jitan ram manjhi को मिल गई है, ये चौथी सीट है जो कांग्रेस की सीट थी। तो कांग्रेस की चार सीटें लालू यादव सहयोगी दलों को दे चुके हैं। अब कांग्रेस से जो समझौता होगा, अगर नौ सीटों सीटें उसे मिलती भी है तो उसके मनमाफिक सीटें नहीं होंगी। जी हाँ, तो आज के राजनीतिक हलचल से बस इतना ही। आज कुछ और खास नहीं हुआ। कल फिर हाजिर होंगे आपके सामने और राजनीतिक गलियारे से जो भीतर की खबर है वो लेकर आपके लिए हाजिर होंगे। आपको ये खबर अच्छा लगे, कार्यक्रम अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ ज़रूर इसको शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि नियम से समय के अनुसार आप तक हर खबर पहुंचती रहे। सहयोग समर्थन के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।